समिक्षवादी कलाकार थे तो इसमें आंसर है Option C रामचंद शुकल जी समिक्षवादी कलाकार थे किसने अपने चित्रों में बाईवल के विश्यों को मानवतावादी दरश्टी से चित्रित किया है तो इसका आंसर है Option D रूबेंस ने किस शताबदी में बरुक कला पनपी आंसर है इसका Option A सोलवी शताबदी में निमल लिखित में से कौन यूरोपी कला के स्वन यूग का चित्रकार है आंसर है इसका Option D रैमबरा दा हिंदू टेंपल पुस्तक के लेखा कौन है इसका आंसर है इसमें Option C पुस्तक दा हिंदू टेंपल बित्ती चित्रका वह कौन सा कलाकार है जो जैपूर से अलवर गया आंसर है Option B डालू राम ये जैपूर से अलवर गया था अलतामिरा के समक्ष कौन सी गुफा के शिला चित्र है इसका आंसर है Option A पंचमणी पाल पोतियों का विशय क्या था तो पाल पोतियों में बोध कथा है आंसर है Option A किशनगर शेली का संबंद कहां से है इसका आंसर है Option A जोधपूर की उपशेली थी किशनगर शेली किसी शाषक ने कहा था कि मैं उन लोगों को पसंद नहीं करता जो चित्रकला से घ्रणा करते है तो ये बात कही थी शाषक अकुबर ने आंसर है Option C यूरूपिय कला में नव शास्त्रियवाद प्रवत्ती का कलाकार कौन था तो आंसर है इसका जोक लूइस डेविड Option D सबसे अधिक सुंदर बादलो की पेंटिंग किसने बनाई है तो सबसे सुंदर बादलो का चित्रन किया है Option A टर्नर ने राजा गोवर्धन का संबन किशेली से था तो राजा गोवर्धन जो थे वो थे गुलेर शाशक, गुलेर शेली से उनका संबन था वो गुलेर थी पहाड़ी शेली आंसर हो जाएगा Option C पिकासो का जन्म किस देश में हुआ आंसर है Option B स्पेन में, इनका जन्म हुआ था 1881 में चित्र मैन और वुमेन 1967 का कलाकार कौन है तो इसका आंसर है Option D ये जतीन दास का बनाया हुआ चित्र है चित्र मैन और वुमेन 1967 का माध्यम क्या है तो इसका आंसर है ये ओल कलर या नहीं तेल चित्र है Option D है इसका आंसर काठी क्या है इसका आंसर है Option C लोकनरति ये है पश्चिम बंगाल का लोकनरति काठी कोई नाम, चिन या अन्य तरीका जो किसी कमपनी से उसे प्रयोग करने का नियाईक एकाधिकार प्रदान करता है ये क्या कहलाता है तो इसे कहा जाता है ट्रेड मार्क, आप्शन डी है इसका आंसर चित्र सरकस के चित्रकार कौन है इसे बनाया था कलाकर सोरने, आंसर है ऑप्शन बी साधन माला और पंच शिखागरंतों का सम्बन किसे शेली से है तो ये थी बोद्ध शेली, बोद्ध धर्म से सम्बन दित, आंसर है ऑप्शन बी किसके शाषनकाल में मुगल वास्तुकला, मुख्य रूप से राजिस्थानी वास्तुकला से प्रभावित थी इसका आंसर है ऑप्शन ए, अकबर के शाषनकाल में साध बहु मंदिर गौलियर की निर्मार करता राजा थे इसका आंसर है option B, राजा महीपाल परशु रामेश्वर मंदिर इस्थी थे यहे भूनेश्वर उडिसा में आंसर है option A किस कलाका ने कहा था कि मैं काम करते हुए मरना चाहता हूँ यह कहा था option A, से जानने सेद हेजर रजा का समयकाल था इसका आंसर है option C, 1922-2016 The Meaning of Art के लेखक है आंसर है option A, Herbert Reid सिंदुवाटी की सबिता से जुड़ा हुआ राजिस्थन का केंदर है option C, आहड KHRA का जन्व हुआ आंसर है option A, अंधरपदेश में लाट वा परगहा के भाग है आंसर है option A, ये इस्तंब के भाग है लाट वा परगह आंसर है